Hi folks, how are you all. तो मैंने बहुत रिसर्च के बाद ये देखा है कि बहुत सारे क्वेश्चंस एंड बहुत सारे डाउट आ रहे हैं कि इज़ apna App Safe या सेफ़ नहीं है, फेक जॉब्स हैं या फेक कंपनीज हैं जो कि ट्रैप कर रही हैं लोगों को अपने जाल में पैसों के लिए या उनकी पर्सनल डिटेल्स निकालने के लिए या उन्हें फंसाने के लिए। तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि apna App Safe है कि नहीं है, और ये भी मैं बताऊंगी कि कैसे आइडेंटिफाई करें कि जॉब ऑफर जो आप कंसिडर कर रहे हैं वो फेक है कि रियल है। आपको क्या-क्या पॉइंट्स माइंड में रखने चाहिए जब आप किसी जॉब के लिए जा रहे हो, क्योंकि बहुत लोगों को अवेयरनेस नहीं होती। बहुत लोग जो हैं वो जॉब ढूंढते हैं और इस चीज़ का फ़ायदा दूसरे लोग उठाते हैं और उनके पर्सनल डिटेल्स मंगा लेते हैं और उनका मिसयूज़ करते हैं या उनसे पैसे फेच कर लेते हैं, पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन के ले लेते हैं और फिर उनका जॉब का कुछ नहीं होता। तो मैं इन पॉइंट्स को बताऊँगी जिससे आपको बहुत हेल्प होगी। तो please watch this video till the end, ये बहुत हेल्पफुल होने वाली है और मैं बहुत छोटी वीडियो ये बना रही हूँ ताकि आपको बस इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चले। सो डोंट मिस एनीथिंग। और ये बस छोटी वीडियो है तो आप पूरी देख सकते हो। एंड अगर आपको ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो just give it a thumbs up and subscribe to my channel Gummy Kirti and leave a comment. तो अगर मैं बात करूं कि is apna app for job real or fake, तो ये रियल है क्योंकि मैंने भी जॉब पोस्ट करी थी। बट यहाँ पे चीज़ कंसिडर करने की है कि अलग लोगों के अलग एक्सपीरियंस होते हैं। मे बी कुछ लोग इनोसेंट होते हैं और वो किसी कंपनी के या किसी फेक जॉब के ट्रैप में फंस जाते हैं, क्योंकि बस इसमें जीएसटी नंबर चाहिए होता है रजिस्ट्रेशन के लिए एज अ कंपनी डॉक्यूमेंट। तो, तो किसी को फंसाने के लिए और किसी से पैसे निकलवाने के लिए लोग फेक जीएसटी नंबर भी उसमें डाल सकते हैं। तो ऐसी आ, कोई डेफिनेट हंड्रेड परसेंट चीज़ नहीं है। जैसे डिटॉल का भी आता है नाइन्टी नाइन परसेंट जर्म्स से प्रोटेक्शन है, ना कि हंड्रेड परसेंट। तो वन परसेंट वहाँ पे रहता ही है गैप, हर चीज़ में वन परसेंट का गैप रहता ही है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट गारंटी कोई भी नहीं दे सकता किसी भी चीज़ की, क्योंकि चीज़ें बहुत अनप्रेडिक्टेबल हैं। तो apna App का भी सेम चीज़ है कि apna App जितना भी कोशिश कर ले कि हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक रहे या हंड्रेड परसेंट फेक जॉब से दूर रहे, वो नहीं हो पाएगा। आपको जो है वो कॉशियस रहना है, आपको स्मार्ट बनना है इस चीज़ को लेके। अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो तो I understand कि आपको जॉब की नीड है, बट उसको आ, अगर आप उस चीज़ को माइंड में लोगे और आप किसी फेक जॉब के ऑफर के ट्रैप में फंस गए तो आपको बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम में भी आप फंस सकते हो। तो जो अब मैं पॉइंट्स बताने वाली हूँ आपको, वो आपको नोट करना है, वो आपको दिमाग में रखना है। जब भी आप कोई जॉब ऑफर ले रहे हो या जॉब ऑफर कंसिडर कर रहे हो तो आपको ये पॉइंट्स जो हैं वो माइंड में चेकलिस्ट बना लेनी है और टिक टिक करते जाना है। अगर टिक टिक नहीं हो रहा और क्रॉस हो रहा है तो आप तो मेक श्योर कि आप उस जॉब ऑफर को आगे प्रोसीड मत करना और उस जॉब ऑफर को निगलेक्ट करना और मे बी आप रिपोर्ट भी कर सकते हो। तो जैसे apna App है तो सपोर्ट टीम है, आप कॉल कर सकते हो, आप ईमेल कर सकते हो, तो वो चीज़ भी है। अगर आपके साथ कुछ भी गलत एक्सपीरियंस हुआ है apna App में तो आप सपोर्ट पे जाके रिपोर्ट भी कर सकते हो। ये बहुत अच्छी चीज़ होगी आपके साइड से भी कि ऐसा कुछ हो रहा है और आपने apna App के जो प्रोवाइडर हैं उनको आपने अवेयर किया है कि ऐसा कुछ हो रहा है apna App में, राइट right? तो अब ये जो पॉइंट्स हैं जो आपको माइंड में रखने हैं आ, किसी भी जॉब को आइडेंटिफाई करने में कि वो फेक है कि रियल है, ये मैं आपको बताने वाली हूँ। फर्स्ट इज़, कोई भी जॉब ऑफर आपका बैंक डिटेल नहीं मांग सकता फर्स्ट ही प्रोसीजर में। आपका बैंक डिटेल जब मांगते हैं जब आपका ऑफर लेटर आपके हाथ में आ जाता है, जब आप कंफर्म हो जाते हो कि आप एम्प्लॉय हो उस कंपनी के, तब आप बैंक डिटेल देते हो अपनी सैलरी के लिए, राइट। सेकंड इज़, कोई भी आप फ़ी पे नहीं करना। अगर आपको किसी कोई भी आपको कह रहा है कि इतना पे करने से आपको हंड्रेड परसेंट ये जॉब मिल जाएगी, तो वो फेक है। याद रखना वो फेक है। कोई भी फ़ी नहीं चार्ज करता है, एप्लीकेशन फ़ी या रजिस्ट्रेशन फ़ी, जो भी ऑथेंटिक जॉब ऑफर होता है, क्योंकि उन्हें तो एम्प्लॉय चाहिए, उन्हें अच्छा कैंडिडेट चाहिए, उन्हें वो पैसे तो कमा ही रहे हैं, राइट। और वो पैसे आपको देने को तैयार है तो आपसे पैसे लेंगे क्यों आपको जॉब दिलाने के लिए? तो ये टोटली फेक है। तो ये टोटली फेक होता है, तो आपको ये माइंड में रखना है। कोई भी आप फ़ी पे मत करना in terms of registration fee, application fee, कोई आपको फ़ी पे नहीं करना। और जहाँ कोई आपसे मांग रहा है कि आ, कि हम इतना चार्ज लेंगे आपका इंटरव्यू कराने में, इंटरव्यू राउंड क्लियर कराने में, या आपका जो टेस्ट है वो क्लियर कराने में, तो वो फेक है, वो साफ साफ फेक है। सेकेंड पॉइंट आप ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। थर्ड इज, जैसे apna App में आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हो एचआर को, तो आप एचआर को कॉल करके देखो एक बार, इन्फॉर्मेशन लो, जॉब डिस्क्रिप्शन लो। अगर एचआर जो है वो जॉब डिस्क्रिप्शन आपको नहीं दे पाता तो वो एचआर ही नहीं है उस कंपनी का, वो वो नहीं देख रहा उस कंपनी को, तो ये फेक है। तो हर एचआर को पता होता है जो उसने प्रोफाइल डाली है, जो उसने प्रोफाइल पोस्ट करी है किसी भी ऐप पे, Naukri dot com, shine dot com या apna App पे, उसे पता होगा कि इसमें क्या क्या नेसेसिटी है, राइट। तो एचआर का ये काम है कि जॉब डिस्क्रिप्शन वो नोट करें। अगर आपने कॉल किया है एचआर को और उन्हें नहीं पता जॉब डिस्क्रिप्शन और वो कह रहे हैं कि let's meet and then I will tell you, तो वो फेक है, मत जाना गाइस, मत जाना। दिस वॉज थर्ड पॉइंट कि एचआर को आप कॉल करके कंफर्म कर सकती हो कि जॉब प्रोफाइल क्या, उन्हें क्रॉस क्वेश्चनिंग करो कि सैलरी पैकेज क्या है। अगर वो सैलरी नहीं बताते हैं तो आपको सैलरी स्लैब पूछना है। सैलरी स्लैब एज ए दो लाख से तीन लाख के बीच में आपका जो है वो सैलरी हो सकती है। इसमें आपको कोई सैलरी कोई डेफिनेट सैलरी आपको नहीं बता रहे। तो सैलरी स्लैब भी अगर आपको बता दी तो वो ऑथेंटिक है गाइज। तो ये तीसरा पॉइंट था। फोर्थ आपको देखना है, जैसे अगर आपने एचआर को फ़ोन किया और आपको सब सही लग रहा है, ठीक है, आपने आपको कंपनी का नाम पूछना है कि कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का नाम नोट करना है और उसकी सोशल मीडिया प्रेजेंस देखनी है। LinkedIn is the best social media platform for checking whether the company is fake और रियल। आप जाओ लिंक्डइन पे, उस कंपनी का नेम सर्च करो, अगर दिखती है तो वेल एंड गुड है, आप उसके बारे में और जान सकते हो, अगर नहीं दिखती है तो वो फेक है, क्योंकि हर कंपनी लिंक्डइन पे है और और सोशल मीडिया पे भी देख सकते हो, फेसबुक पे और इंस्टा पे भी आप देख सकते हो। अगर सोशल मीडिया प्रेजेंस है तो इट्स वेल एंड गुड और वो कंपनी ऑथेंटिक है, वो एग्जिस्ट करती है। सोशल मीडिया प्रेजेंस का मतलब ये है। आपको एक और चीज़ चेक करनी है कि वो कितना फ्रीक्वेंटली पोस्ट कर रहे हैं अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, फेसबुक पे, इंस्टा पे, लिंक्डइन पे, कितना फ्रीक्वेंटली पोस्ट पोस्ट करते हैं। ऐसा नहीं है कि उनका आईडी तो है, उनका पेज तो है, बट कुछ पोस्ट ही नहीं किया अभी तक, तो इस सिनेरियो में वो फेक है, क्योंकि हर कंपनी अपनी सोशल मीडिया प्रेजेंस बनाना चाहती है एम्प्लॉयज़ के बीच में और अपने कस्टमर्स के बीच में भी वो ग्रो कर पाएगी। अगर कोई जानता ही नहीं है कि ऐसी कंपनी एग्जिस्ट करती है तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपने किसी ऐप पे सर्च नहीं किया है और आपके जो है मेल पे ये जॉब ऑफर आया है, कोई भी रैंडम जॉब ऑफर आया है, तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि वो रियल है कि फेक है? अगर वो फेक है तो वो आपके स्पैम फोल्डर में जाएगा गाइस, क्योंकि स्पैम फोल्डर में वो हो जाते हैं जो बल्क में ईमेल्स जाते हैं। तो अगर बल्क में ईमेल्स किया है तो ऐसा नहीं है कि आपकी प्रोफाइल देख के और आपकी स्किल्स देख के आपको सेंड किया है, बहुत लोगों को उन्होंने सेंड किया है ये फेक जॉब ऑफर। और अगर सौ में से दस भी कन्विंस हो जाते हैं और पैसे उनसे ऐड लेते हैं या पर्सनल डिटेल्स उनकी मिल जाती है तो उनकी तो बल्ले बल्ले है। तो ऐसा मत होने देना। अगर कोई आपका कोई भी जॉब ऑफर आपके स्पैम फोल्डर में आ रहा है तो आपको वो निगलेक्ट करना है, डिलीट करना है, एंड इवन आप रिपोर्ट भी कर सकते हो। Another thing that you have to check is जो भी आपको ऑफर लेटर है उसमें ग्रामेटिकल एरर तो नहीं है, उसमें कोई इंग्लिश एरर तो नहीं है। अगर है तो वो फेक है, क्योंकि कोई भी एचआर इतनी बड़ी मिस्टेक नहीं करेगा। छोटी छोटी ग्रामेटिकल एरर भी वो देखते हैं, फुल स्टॉप और कॉमा भी वो देखते हैं। तो अगर आप इंग्लिश में इतने अच्छे नहीं हो तो आप किसी अपने फ्रेंड से, किसी अपने प्रोफेसर, अपने गार्जियन से आप चेक करा सकते हो ऑफर लेटर, क्योंकि एक full proof authentic offer letter में जो है वो ज़ीरो ग्रामेटिकल एरर होते हैं, ज़ीरो स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं। तो अगर ऐसा है तो ये बहुत अच्छा वे है आपका देखने का कि ऑफर लेटर ऑथेंटिक है कि नहीं है, ऑथेंटिक सोर्स से आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो गाइज ये थे कुछ पॉइंट जो आपको माइंड में रखने हैं अगर आप जॉब सर्च कर रहे हो और आपको दूर रहना है फेक जॉब से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो give me a thumbs up, subscribe to my channel and like this video. और आप कमेंट कर सकते हो कि आपको और क्या प्रॉब्लम आ रही है। मेरी प्रीवियस वीडियो में जहां मैंने बताया कि apna App fake है या रियल है, वहां पे जो है एक इंडिविजुअल ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया जिन्होंने एक्सपीरियंस किया था नेगेटिव थिंग विद apna App. तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं ये वीडियो लाती हूँ क्योंकि बहुत लोगों को अवेयरनेस नहीं होती है कि क्या पॉइंट्स माइंड में रखने चाहिए जब मैं जॉब सर्च कर रहा हूँ। तो ये मेरे को नॉलेज था, ये मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी and I am happy to share it with you. अगर आपको पसंद आई हो वीडियो तो लाइक करना एंड प्लीज़ कमेंट करो आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है और मैं उनके ऊपर वीडियो लाऊंगी और आपकी हेल्प करने के लिए मैं हमेशा यहीं हूँ। Bye folks.